Hello everyone, in this video I'll be discussing with you about the resources for IIT-JEE, ठीक है, particularly for the subject physics. All right. Now resources में हम बुक्स भी कवर करेंगे और कुछ एडिशनल मटेरियल्स वगैरह जो तुम रेफर कर सकते हो, मैं वो सारी चीज़ें रेफर करूंगा। और ये video किसी भी तरह से स्पॉन्सर्ड नहीं है।
मैं गरीब हूँ।
सो, जो भी बातें मैं तुम्हें इस video में बताऊंगा वो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस पे बेस्ड तो है ही, and definitely it is based on few reviews which I got from few IITians as well. Alright, so quality material है, ऐसा नहीं है कि मैं जस्ट रैंडमली बोलूंगा इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं regarding the books. So now regarding the books, तुम्हें पहली बात पता होना चाहिए कि बुक्स होती है तुम्हारी दो तरह की, एक होती है तुम्हारी टेक्स्ट बुक, एक होती है तुम्हारी प्रैक्टिस बुक, ठीक है। बिल्कुल नाम से पता चल रहा होगा अंतर क्या है। टेक्स्ट बुक में सिर्फ थियरी होती है, मतलब theory is the main concern, ठीक है, क्वेश्चंस भी हो सकते हैं but theory is the main concern. Practice book में questions are the main concern. Practice book का काम है तुम्हारी स्किल्स को अपग्रेड करना, ठीक है, और टेक्स्ट बुक का काम है तुम्हें इंट्रो टू कॉन्सेप्ट्स, ठीक है। इनका काम बस इतना ही है, तुम्हें कॉन्सेप्ट्स के बारे में नॉलेज देना, ऑलराइट। इनका काम है तुम्हारी स्किल्स को अपग्रेड करना। Now the thing is, ये जो है ये ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करती है, बट प्रैक्टिस बुक का कोई फायदा नहीं अगर तुम्हारे पास अच्छी टेक्स्ट बुक नहीं है, ठीक है, क्योंकि तो जो तुम यहां से सीखोगे वो तुम यहाँ पे अप्लाई करोगे। सो, इन दोनों का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। But let's say if your concepts are good enough, तो तुम्हें टेक्स्ट बुक पे उतना ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सो, इसके जो रिसोर्सेज है इनको तुम्हें लिमिटेड रखना पड़ेगा बहुत ज्यादा, ठीक है, वन और टू, इससे ज्यादा नहीं, ठीक है। प्रैक्टिस बुक तुम कितना भी कर सकते हो डिपेंडिंग ऑन your time, ठीक है। टाइम बहुत ज्यादा जरूरी है। ड्रॉपर्स के लिए अलग स्ट्रेटेजी है, जो अभी टेंथ से आए हैं उनके लिए अलग स्ट्रैटेजी है, जो अभी ट्वेल्थ में है उनके लिए अलग स्ट्रैटेजी है। So you have to just know कि what you have to do, alright. So अभी हम क्या करेंगे, हम बुक्स के नाम लिखेंगे, बहुत सारी बुक्स के नाम लिखेंगे और हम उनको क्लासीफाई करेंगे, ठीक है। और मैं type one, type two, type three questions के साथ भी उनको मैं क्लासीफाई करूंगा। फॉर IIT-JEE physics हमारे पास जो सबसे ज्यादा पॉपुलर बुक्स हैं वो है ये, ठीक है। बोनस मटेरियल को भी मत देखो। सबसे पहले आती है हमारे पास एनसीईआरटी, फिर एच सी वर्मा, ठीक है, H C Verma concept of physics, ठीक है, यही है। DC Pandey, alright, that is the new pattern physics. और हमारे पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स होते हैं और हमारे पास कुछ बोनस मटेरियल है जिसके बारे में मैं थोड़ी देर में डिस्कस करूंगा। नाउ एनसीईआरटी को तुम as a text book use कर सकते हो, ठीक है। मैं इसको टी एक्स टी लिख सक-, लिख देता हूँ ऐसे, ठीक है। H C Verma can act both as a text book and as well as a practice book, ठीक है। So T X T and practice book, ठीक है। मैं प्रैक्टिस बुक को शॉर्ट में पी बी लिख देता हूँ।
अच्छा, बट एच सी वर्मा में उतना ज़्यादा थ्योरी पे ध्यान मत देना, ठीक है, जितना तुम्हारा एनसीईआरटी में है, if you are good enough, अगर तुम्हें उतना समझ आ गया, then go for, then go straight forward to the questions. Alright, DC Pandey, it is definitely a practice book, it is a very important practice book, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेरी पर्सनल फेवरेट बुक यही है, ठीक है। फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, अच्छा अच्छा DC Pandey सर की जो है वो काफ़ी सारे बुक्स हैं, तो कौन सी वाली रेफर करनी है, I personally, uh, want you to like, uh, go for जिसमें मतलब 6000 से ज़्यादा प्लस एग्जाम्पल्स हैं, जिसमें तुम्हारे पास JEE mains, JEE advanced, uh, uh, comprehensions, assertion reasoning सब कुछ होता है, वो तुम बुक्स रेफर करो, ठीक है। पैटर्न, ठीक है, पैटर्न चेंज होता रहता है, बट द थिंग इज इस बुक में जो क्वालिटी है, जो क्वालिटी ऑफ द कंटेंट है और जितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस है, it is a perfect practice book for IIT-JEE. Alright, previous year question तुम्हें रेफर करनी चाहिए from a book of the Disha publications, ठीक है। जो DC Pandey है वो अरिहंत की है, ऑलराइट, अरिहंत, ठीक है, it is of the Arihant publication. Disha publication की जो प्रीवियस ईयर वाली बुक है जिसमें मतलब तुम्हारे पास, अ, चैप्टर वाइज सॉल्व पेपर्स हैं, ठीक है, चैप्टर वाइज सॉल्व क्वेश्चंस हैं, उसमें तुम्हारे पास जब JEE advance सब्जेक्टिव होता था वो वाले क्वेश्चंस भी हैं, सो वो वाली बुक है ये, ठीक है। हमारे टाइम पे ऑथर लाइक जब जो मेरे पास एडिशन है मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, मेरे पास एडिशन है, ये बहुत ज़्यादा पुराना है, 37 ईयर्स वाला। ऑलराइट, जो भी तुम्हारे इन बुक्स के जो लिंक होंगे, जो न्यूएस्ट अमेजॉन लिंक्स हैं, वो मैं तुम्हें डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। ये वाली बुक है, इस टाइम पे हमारे टाइम पे तो जो ऑथर थे उनका नाम था engineer Sunil Batra, but I don't know अभी कौन है, ठीक है। DC Pandey बुक अगर तुम्हें देखनी है तो इस तरह की होगी, मेरी वाली बुक डेफिनेटली थोड़ी फट गई है, काफ़ी पुरानी बुक है ये मेरे पास, ठीक है। सो इस तरह की बुक आती है जिसमें तुम्हारे पास लाइक तुम्हें दिख रहा होगा 6000 प्लस क्वेश्चंस, ठीक है, of each type. So, uh, this is a very good book. Alright, H C Verma तो काफ़ी फेमस बुक है, वो दिखाने की जरूरत नहीं है मुझे, और एनसीईआरटी तो तुम्हारे पास तो होगी डेफिनेटली। ऑलराइट, सो ये भी तुम्हारे पास एक परफेक्ट प्रैक्टिस बुक है, ठीक है। नाउ अगर मैं क्लासिफिकेशन करूं regarding the type 1, type 2 and type 3 questions, तो जरा ध्यान से देखो। तुम्हारे पास एनसीईआरटी में टाइप 1 एंड टाइप 2 के क्वेश्चंस मिल जाएंगे तुम्हें, ठीक है। एनसीईआरटी के जो तुम्हारे एडवांस्ड इलस्ट्रेशंस होते हैं दे आर गुड, ठीक है। एच सी वर्मा में definitely, uh, type 1, type 2 and few percentage of type 3 questions बहुत कम होते हैं, लेकिन इसमें, इसमें टाइप 2 क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा होते हैं। DC Pandey की अगर मैं बात करूँ तो टाइप 2 एंड टाइप 3 वाले क्वेश्चन होते हैं इसमें। ऑलराइट, टाइप 3 डेफिनेटली इसमें भी कम होते हैं, टाइप 2 काफ़ी ज़्यादा होते हैं, ठीक है। अगर तुम्हें समझ नहीं आ रहा है टाइप 1 टाइप 2 क्या है तो मेरा पिछला video जरूर देखो, ठीक है। मैंने एक playlist बना रखी है how to study for IIT-JEE, ठीक है, उसमें playlist में तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा, playlist का भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। Alright, no need to worry. अच्छा, सो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, हाँ ये है मटेरियल थोड़ा JEE Advanced वाला, इसमें तुम्हारे पास टाइप टू भी है, टाइप थ्री भी है, टाइप वन भी होता है इसमें, ठीक है, बट टाइप वन बहुत ज़्यादा कम होता है तो उसको नहीं लिखते। टाइप थ्री क्वेश्चंस कौन से हैं? सब्जेक्टिव JEE advanced वाले, ठीक है, सब्जेक्टिव JEE advanced वाले questions, they are the most important questions for IIT-JEE advanced preparation, ठीक है। ये मटेरियल तुम लगा लो, इसको घोट के पी जाओ, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मटेरियल है for the IIT-JEE advanced. Alright, so I hope so ये चीज़ें तुम्हें समझ आ गई होंगी। सो अगर मैं क्लासीफाई करना चाहूँ for the JEE mains and JEE advanced, so JEE main के लिए तुम लगा लो these three materials are good enough. Alright, for JEE advanced I will say, ठीक है, ये बीच में ओवरलैपिंग है क्योंकि the thing is that H C Verma is also important thing, ठीक है, इसको तुम इग्नोर नहीं कर सकते। ऑल्दो तुम्हें इसमें लाइक क्वेश्चंस उतने ज़्यादा नहीं मिलेंगे जो लाइक JEE advanced लेवल के हैं, but still it is a good book which forms a base for your, uh, JEE advanced preparation. DC Pandey is also a very good book which will जो तुम्हारा बेस बना देगा, ठीक है। इसके बाद तुम कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। इसके बाद तुम्हारे पास बस स्किल्स हैं, उन स्किल्स को तुम अप्लाई कैसे करोगे वो तुम्हारा यहाँ पे अप्लाई होगा। अच्छा, अब बात करते हैं इस बोनस मटेरियल की, इन डिटेल बात करते हैं। So now if I talk about this bonus material, ठीक है, एक चीज तुम्हें याद रखने की जरूरत है कि ये जो बोनस मटेरियल है it is purely for JEE advanced. इससे पहले कि जितने मैंने मटेरियल तुम्हें लिखे हैं, ठीक है, जितने मैंने लिखे थे मटेरियल्स दे आर सफिशिएंट, ठीक है, for JEE mains, but for JEE advance you have to just go one step further, क्योंकि the thing is that JEE advance के लिए इतनी सारी बुक्स अवेलेबल नहीं है मार्केट में, बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है तो जाके एक ऐसा मटेरियल बनता है जो कि JEE advanced के लिए हंड्रेड परसेंट वैलिड हो। सो, इसमें कौन से मटेरियल आते हैं, ठीक है, डेफिनेटली जो JEE advanced के सब्जेक्टिव जो क्वेश्चंस हैं they are enough for JEE advanced, but the thing is that उन क्वेश्चंस के नंबर काफी कम है, ठीक है। पर चैप्टर अगर तुम्हें देखने को मिल जाएगा तो थर्टी से ज्यादा क्वेश्चंस तुम्हें, मतलब ऑन एन एवरेज तुम्हें थर्टी से ज्यादा क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। So for that you have to refer to this bonus material, ठीक है। ये जो मटेरियल है it can be any institute material, ठीक है, कोई भी जो रिनाउंड coaching institute है उसका इंस्टीट्यूट मटेरियल। नाउ इंस्टीट्यूट के मटेरियल में तुम्हें कौन सा मटेरियल रेफर करना है फॉर JEE advanced, ये होगा तुम्हारा जिसमें सिर्फ क्वेश्चंस होंगे फॉर JEE advanced, ठीक है। अगर तुम्हें एग्जांपल चाहिए तो जैसे रेजोनेंस का, I don't know, मेरे टाइम पे तो वैसे उसका नाम रैंक बूस्टर होता था, आई डोंट नो व्हाट अभी क्या न-, नाम होगा उसका, ठीक है। रैंक बूस्टर सीरीज होती थी बाय रेजोनेंस इंस्टीट्यूट, ठीक है। मैं पर्सनली आकाश में कोचिंग की है, सो वहाँ पे हमारे पास सक्सेस मैग्नेट्स होते थे, ठीक है, तुम उसको रेफर कर सकते हो, ठीक है। These are just the example, it is on your convenience, तुम्हें जो भी रेफर करना है गो फॉर इट, ठीक है। बट इस मटेरियल को तुम तभी रेफर करना अगर तुम्हें जितने भी मैंने पहले जो मटेरियल लिखे हैं अगर तुम्हें वो इनसफिशिएंट लग रहे हैं, ऑलराइट, तभी तुम इस चीज को रेफर करना, अदरवाइज नो नीड, ठीक है। Now after discussing all the books, यहाँ पे एक बहुत ही फेमस कोट है, द मोर द मेरियर।
ये चीज़ अप्लाई नहीं होती इन कॉम्पिटेटिव एग्जाम, ये हमेशा याद रखो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि तुम सारी बुक्स का एक बिल्कुल एक बंडल सा, एक पोथा सा इकट्ठा करके रख लो, लेकिन उनको स्टडी ना करो, ठीक है। That is not a good thing, ठीक है। The more is not the merrier over here, ये बात तुम्हें अच्छे से याद रखनी पड़ेगी। तुम्हारी यहाँ पे एक जो प्रिपरेशन है वो एग्जाम सेंट्रिक होनी चाहिए। यूजुअली क्या होता है, जो हमारे एस्पिरेंट्स होते हैं IIT-JEE के, वो बहक जाते हैं, वो कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। जब वो लाइक इलेवेंथ में आते हैं, वो काफ़ी सारे बुक्स जो हैं मार्केट में जितने भी बुक्स हैं IIT-JEE की, वो इकट्ठी करके घर पे ले आएंगे। But the thing is time जो है वो लिमिटेड है, ठीक है। टाइम की बाउंडेशन को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। T is limited, alright. And जो भी एस्पिरेंट्स जो बहुत सारा मटेरियल इकट्ठा करने में अपना लाइक इतना ज़्यादा टाइम लगाते हैं, पैसा लगाते हैं, आई गारंटी वो एक भी मटेरियल को एफिशिएंटली, ठीक है, यहाँ पे एफिशिएंटली वर्ड मैं यूज कर रहा हूँ, वो एक भी मटेरियल को एफिशिएंटली सॉल्व नहीं कर पाते। Alright, they are just blindly following things, they won't be learning anything from those books whatever they solve, ठीक है। देखो यहाँ पे मेन पर्पस क्या है तुम्हारे पास, तुम्हें अपनी स्किल्स बढ़ानी है, ठीक है। स्किल्स तभी बढ़ेंगे अगर तुम एफिशिएंटली काम करोगे, ठीक है। प्रैक्टिस कैसे करनी है उसका एक डेफिनेटली मैं एक सेपरेट video बनाऊंगा, ऑलराइट, how to practice, इसका एक मैं सेपरेट video में तुम्हें एक डिटेल्ड बता दूंगा कैसे करना है। एंड डेफिनेटली इसमें how to revise as well, इसका भी एक मैं डिटेल्ड video बना दूंगा, ठीक है। तुम बस सपोर्ट देते रहो, I just, I definitely work on this too as well. So the purpose is to solve this material efficiently. Usually क्या होता है, बच्चे जो होते हैं वो लाइक JEE Advanced क्या लाइक काफी ज्यादा क्रेज होता है, काफी ज्यादा जोश होता है, वो सोचते हैं हम JEE Advanced का मटेरियल सॉल्व करेंगे। But the thing is JEE Advanced के जो मटेरियल है, ठीक है, उसको सॉल्व करना थोड़ा सा लाइक चैलेंजिंग होता है। But the thing is JEE main का जो मटेरियल है it is quite different, ठीक है। You have to practice as per your exam requirement, ठीक है। तुम्हारी जो प्रिपरेशन है वो एग्जाम सेंट्रिक होनी चाहिए। सो, ऐसा नहीं है कि तुम देखो, यूजुअली क्या परसेप्शन होता है कि मैं JEE Advanced का मटेरियल सॉल्व कर लेता हूँ, JEE mains का तो मैं ऐसे ही सॉल्व कर लूंगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तुम्हें नीचे से ऊपर जाना, तुम्हें ऊपर से नीचे नहीं आना है, ठीक है। ये चीज तुम्हें ऐसे जाना है, ऑलराइट, ऐसे नहीं आना, ठीक है। सो इस चीज का बहुत ज्यादा ध्यान रखो। Whatever material you have you solve it sequentially. पहले टेक्स्ट पढ़ो, उसके बाद प्रैक्टिस बुक पे जाओ। And if you have solve the basic questions, if you are able to solve the T one, ठीक है, type 1 question, type 2 question, then go for type 3 questions. ये I think मैंने क्वेश्चन वाली वीडियोस में भी तुम्हें बताया होगा, ठीक है। तभी जाके तुम आगे एक्सेल कर पाओगे, अदरवाइज तुम सफर करोगे, तुम फंस जाओगे।
ठीक है। यूजुअली बच्चे बस इसी बात में कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है। एंड इन जनरल ये बात मैं नहीं कह रहा, तुम जिस मर्जी teacher से पूछ लो, कोई ना कोई एक दो बच्चा ऐसा होता ही है जो बहुत सारा मटेरियल इकट्ठा कर लेता है, पूरी क्लास को बताएगा कि मेरे पास इतना ज़्यादा मटेरियल है, लेकिन उसका सिलेक्शन नहीं होगा। आई गारंटी हर teacher के पास एक ना एक ऐसी स्टोरी जरूर होगी। So you have to be aware कि तुम्हें ऐसा एस्पिरेंट नहीं बनना है जो सिर्फ मटेरियल इकट्ठा करने में लगा हुआ है, कुछ भी सॉल्व नहीं कर रहा प्रॉपरली, ठीक है। देखो क्रेज अपनी जगह है, ठीक है, तुम्हारी जो लाइक जो क्यूरियोसिटी है it has to be there, but side by side you have to just make your decisions wisely, ठीक है। जो विजडम है तुम्हारे पास, ठीक है, विजडम इसको साथ में लेके चलोगे तो तुम इन जनरल लाइफ में कोई भी काम कर सकते हो, ठीक है। You have to be wise while making your decisions, you should not follow the things blindly, ठीक है। तुम्हें किसी भी चीज को ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है। Alright, so I hope so ये सारी बातें तुम्हें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। इसके अलावा भी कुछ और बातें जो मैं तुमसे अभी नेक्स्ट डिस्कस करता हूँ। Now let us discuss about the few online platforms which you can refer for your IIT-JEE preparation, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट जो है तुम्हारे पास, ठीक है, the most important platform is your Kratos Physics, ठीक है। देखो जो मेरा चैनल है Kratos Physics, इसका मेन जो मोटिव है ये है क्या है। देखो थियोरी तो तुम हर जगह से पढ़ते हो, ठीक है, तुम डेफिनेटली किसी ना किसी स्कूल में होंगे जो यहाँ पे कोई ना कोई teacher होगा तुम्हें थ्योरी वगैरह पढ़ाता होगा, ठीक है। The main thing is usually बच्चों को प्रॉब्लम क्या आती है कि सर हम पढ़ तो बहुत कुछ लेते हैं लेकिन हमसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते। सो यहाँ पे मेरा काम है, ठीक है, मैं तुम्हें बताता हूँ कि उन कॉन्सेप्ट्स को क्वेश्चन में अप्लाई कैसे करते हैं। एंड डेफिनेटली DC Pandey जो है वो सबसे अच्छी बुक है, सो मैं उसको ज़्यादा रेफर करता हूँ। Definitely there are few questions जो मैं खुद से भी फ्रेम करके तुम्हें लाइक बताता हूँ, सो that तुम्हारी जो प्रिपरेशन है it is optimum. मेरे चैनल के वीडियोस देखने के बाद if you try to solve those questions, I am definitely sure तुम्हें क्वेश्चन सॉल्व करने का जो आर्ट है वो आ जाएगा, ठीक है। चलो ये तो हमारी अपनी तारीफ होगी, ठीक है, इसको चलो हमने दो स्टार मार दिए। अच्छा, other than that for mathematics, for mathematics एक यूट्यूब चैनल है, ठीक है, कोई प्रमोशन नहीं है चैनल की वीडियो, ये वो चैनल है जो मैंने पर्सनली रेफर किया है for my IIT-JEE mathematics preparation. एक सर है Mohit Tyagi, for IIT-JEE mathematics this man is the best, ठीक है, for JEE advanced as well. Sir थोड़ा सा स्लो पढ़ाते हैं, ठीक है, तुम वीडियो को लाइक, लाइक मल्टीप्लाई बाय टू पे कर दो, ठीक है, लाइक टू एक्स पे चला दो, ठीक है, that is up to you, तुम्हें जिस पेस से समझ आता है तुम इस पेस से करो, but this material is fantastic. Alright, other than that काफी सारे ऐसे पेड होते हैं, ठीक है, पेड प्लेटफॉर्म्स होते हैं ऑनलाइन, ठीक है। फॉर JEE advanced तुम्हारे पास फ्री में कोई भी मटेरियल अवेलेबल नहीं है। First of all JEE advance मांगता क्या है ये तुम्हें पता होना चाहिए। JEE advanced सिर्फ स्किल्स पे फोकस करता है। ऑलराइट, अगर तुम JEE मेंस क्वालिफाई कर रहे हो सो बाय डिफॉल्ट मैं ये मान के चलता हूँ कि your concepts are good, not good enough, they are just good. After that you have to just practice and make your skills better so that you can qualify JEE advanced, ठीक है। सो बाय डिफॉल्ट ये चीज मान लो कि JEE advanced के लिए कोई भी स्पेसिफिक यूट्यूब चैनल या कोई भी फ्री रिसोर्स नहीं है, ठीक है। इस चीज को मान लो। मैं मानता हूँ कि काफी सारे ऐसे टीचर्स हैं जिनको तुम लाइक फॉलो वगैरह करते होगे, जो जिनके तुम फैंस हो, but let me just tell you they are not good for JEE advanced. JEE mains के लिए they are good enough, for JEE advanced no, I won't say. For paid material, ठीक है, देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या है, तुम्हें यहाँ पे ब्रांड पे फोकस नहीं करना है, ठीक है, ब्रांड पे फोकस नहीं करना है, रेदर तुम्हें फोकस करना है teacher पे, ठीक है। teacher पे फोकस करोगे तो ही एक्सेल कर पाओगे, ठीक है। ऐसा ही एक लाइक पेड जो प्लेटफॉर्म है मैं तुम्हें बता देता हूँ, ठीक है, ये मेरे फ्रेंड्स ने रेफर किया था तो मैं तुम्हें चलो बता देता हूँ। एक सर हैं Dushyant sir, Dushyant Kumar I think उनका नाम, ठीक है। ये केमिस्ट्री के लेक्चर्स वगैरह लाइक रिकॉर्ड करके देते हैं, ठीक है। इनका लाइक अपना एक डीवीडी होता है, ऑलराइट। सो ये काफ़ी अच्छे सर हैं, ठीक है। इनके like selections are also very good. I don't know अभी ये मटेरियल वगैरह कैसे प्रोवाइड करते होंगे, but do check it out, ठीक है। दुष्यंत कुमार फॉर केमिस्ट्री। देखो मैथमेटिक्स में तुम बस ये रेफर करो Mohit Tyagi sir, it is good enough, ठीक है। तुम्हारी बेसिक से एडवांस जो लेवल की जो प्रिपरेशन है वो हो जाएगी, उसके बाद इट इज़ योर स्किल, तुम्हें उस नॉलेज को कैसे अप्लाई करना है it is up to you, ठीक है। अदर देन दिस मटेरियल, अगर तुम किसी भी coaching institute की वेबसाइट पे जाओगे तो उनके काफ़ी सारे ऑनलाइन प्रोग्राम्स होते हैं, जैसे आकाश का आई ट्यूटर हो गया, ठीक है। ये जस्ट एक एग्जांपल है, मैं रेफर नहीं कर रहा, ठीक है। मैंने पर्सनली करियर पॉइंट इंस्टीट्यूट के आई थिंक केमिस्ट्री के लेक्चर्स मैंने, अ, रेफर किए थे एंड उनकी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री काफ़ी अच्छी थी, बट ये उस टाइम की बात है, आई डोंट नो अभी उनका रिव्यू कैसा होगा, ठीक है। बट हाँ डेफिनेटली डेमो लेक्चर्स ले लेना एक बारी, ठीक है, डेमो लेक्चर्स ले लेना। एंड अगर तुम्हारा कोई फ्रेंड वहाँ पे पढ़ रहा है ऑलरेडी तो उससे तुम रिव्यू ले सकते हो कि ये पर्टिकुलर teacher कैसा है, ठीक है। जो भी डेमो लेक्चर में teacher है वो पर्सनली कैसे हैं, how the material is and this and that, ठीक है, तुम उस तरह से रेफर कर सकते हो। अदर देन दिस अगर कोई फेमस teacher है, ठीक है, फेमस teacher मतलब मैं तो नहीं हूँ, मैं कभी teacher बन भी नहीं सकता, ठीक है। I am like a mentor to you all, ठीक है, I am not a teacher, I am just a mentor, ठीक है। सो लेट्स से अगर कोई फेमस teacher है वो किसी प्लेटफॉर्म पे आ रहा है, ठीक है, so definitely you should go and register for that as well, but it is up to you, ठीक है, ये तुम्हारी चॉइस है, ठीक है, इट इज नॉट नेसेसरी।
ठीक है। तो तुम इस तरह से रेफर कर सकते हो। Brand is not important, teachers are important, ठीक है। सो आई थिंक तुम्हें ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी, मेरा जो मेन मोटिव है वो क्या है, ठीक है। Kratos Physics YouTube channel, you can just refer for your question, question answer skills, ठीक है। अगर तुम्हें थियरी आती है and if you are unable to solve questions then do watch my channel. मेरा चैनल का जो मेन फोकस यही है कि तुम क्वेश्चंस अच्छे से सॉल्व कर पाओ एंड तुम्हारी नॉलेज भी बढ़े, ठीक है। मैंने जितने भी क्वेश्चंस तुम्हें करवाए हैं वो मैंने ऐसा नहीं किया कि ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया चलो अगला, नहीं, मैंने हमेशा उस क्वेश्चन को एनालाइज किया ताकि तुम अच्छे से जो भी उससे मैक्सिमम सीख सको वो तुम्हें लाइक डिलीवर हो जाए, ठीक है। मैं पर्सनली ये बिलीव नहीं रखता कि मैं, मुझे अलग से लेक्चर्स देने की ज़रूरत पड़ेगी to solve the questions. The thing is that देखो चीज़ें सेम ही हैं। अगर कोई Newton law of cooling let's say किसी एक शहर में पढ़ा रहा है तो सेम ही, मतलब कोटा राजस्थान या चंडीगढ़ में सेम ही पढ़ा रहा होगा, कुछ डिफरेंट नहीं पढ़ा रहा होगा। But while solving the questions वहां पे डिफरेंस आ जाता है बच्चों में, ठीक है, वहां पे तुम्हारी स्किल्स में डिफरेंस आ जाता है। तो मेरा चैनल जो है वो बस स्किल्स पे ज़्यादा फोकस करता है, ठीक है, नॉट ऑन दी लाइक पूरा लेक्चर वगैरह पहले पढ़ो फिर उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करोगे। तो मेरा जो मोटिव है it is just for like, uh, knowledge या स्किल्स, ठीक है, skills upgradation by solving questions, ठीक है। सो आई होप कि ये सारी बातें तुम्हें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। नॉट नेसेसरली ये वाली बातें जो regarding material, regarding the precautions जो मैंने, जो भी मैंने तुम्हें बताया, ठीक है, आई होप सो वो सारी चीज़ें तुम्हें क्लियर हो गई होंगी। अगर अभी भी तुम्हें कुछ कंफ्यूजन है तो तुम मुझे डेफिनेटली कमेंट्स में ज़रूर रीच कर सकते हो, और डेफिनेटली डायरेक्टली डॉट लाइव का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, तुम मुझे वहाँ से भी रीच कर सकते हो, ठीक है। एक मटेरियल बड़ा फेमस है, ठीक है, बच्चों का ना बहुत ज़्यादा क्रेज होता है इस मटेरियल के ऊपर, ठीक है। ये बुक है आई ई इरोडोव, ठीक है ना। बच्चे बोलते हैं कि मैं तो इरोडोव सॉल्व करके IIT में जाऊंगा वरना नहीं जाऊंगा, तो वो बच्चे सच में IIT में नहीं जा पाते, <laughs> ठीक है। So the thing is that this book is not good for IIT-JEE. It is a very good book, but it is not good enough for IIT-JEE. All right, it is a बहुत टफ बुक है ये। तुम अगर किसी ओलंपियाड वगैरह के लिए प्रिपेयर कर रहे हो देन इसके तुम कुछ सिलेक्टिव प्रॉब्लम्स कर सकते हो, ठीक है। अदर देन दैट इस बुक को करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जितना भी मैंने मटेरियल डिस्कस किया है तुमसे उतना कर लो, that is more than enough. यहाँ पे इसको मत देखो, ठीक है, इसको मत देखो। हालांकि ये बुक तब भी बिकेगी, आई नो, तुम में से कोई ना कोई बच्चा ये बुक ज़रूर लेगा और इसको सॉल्व नहीं करेगा, ठीक है। मैं ये भी गारंटी देता हूँ तुम इसको सॉल्व नहीं करोगे। <laughs> Alright, so with this note इस video को करते हैं एंड। सो आई होप कि इस video में ज़रूर तुम्हें कुछ नया सीखने को मिला होगा, ठीक है। video पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करो, ठीक है। चैनल को सपोर्ट करने के लिए शेयर एंड सब्सक्राइब तो ज़रूर करो, ठीक है। इसमें कोई रिसोर्स तुम्हारा खर्च नहीं होता, सो प्लीज़ कर दो, ठीक है। और अगर तुम्हें लेट से कुछ भी पसंद नहीं आया इस video में तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर अपना लाइक क्रिटिसिज्म भी दे दोगे, I will be happy to look after it, ठीक है। मैं डेफिनेटली इंप्रूव करूंगा उस चीज़ के ऊपर, ठीक है। एंड अगर तुम्हें किसी और टॉपिक के ऊपर video चाहिए इस तरह की, ठीक है, जिसमें मैं तुम्हें इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ regarding few aspects of preparation, तो कमेंट्स में मुझे उसके बारे में भी बता सकते हो। I will be happy to help you out ठीक है? You can reach me via the directly dot live platform ठीक है? काफ़ी सिंपल सा प्लेटफॉर्म है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने मुझे पहले भी अप्रोच किया है थ्रू डायरेक्टली डॉट लाइव ठीक है? सो अगर तुम भी करना चाहते हो सो लिंक तुम्हें मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाके तुम रजिस्टर कर सकते हो and I'll be happy to help you in whatever way possible. So मिलते हैं नेक्स्ट video में, टिल then take care, मेहनत करते रहो अच्छे से, अपने स्किल्स इंप्रूव करते रहो। जय हिंद।